मूवी एक फॉरेस्ट के व्यू से स्टार्ट होती है जहां दो ट्राइब्स रहती है। इनमें से एक ट्राइब अच्छी होती है और एक बुरी। दोनों ट्राइब्स एक दूसरे की दुश्मन होती है क्योंकि बहुत टाइम पहले दोनों ट्राइब्स के बीच में एक वॉर हुआ था। अब अच्छी ट्राइब वाली बुरी ट्राइब वालों को मारना स्टार्ट कर देते हैं, बट बुरी ट्राइब का लीडर और उसका सन जिसका नाम Wirepa होता है वो दोनों बच जाते हैं और काफ़ी लोग मर जाते हैं। अब दोनों ट्राइब्स में काफ़ी हद तक चीज़ें सॉर्ट हो जाती हैं, उनके बीच अब वॉर भी नहीं होता। Wirepa अपनी ट्राइब के डेड लोगों की मेमोरी में दूसरी ट्राइब के पास जाता है जिन्हें डेड हुए काफ़ी साल हो चुके थे। अच्छी ट्राइब का लीडर Wirepa से पूछता है तुम्हारे डैड कहाँ है? Wirepa बोलता है वो तो नहीं आए। Wirepa अपनी ट्राइब के डेड लोगों के स्केलेटन्स देखने के लिए वहां जाता है। अच्छी ट्राइब का लीडर बहुत अच्छा होता है तो वो Wirepa को कहता है तुम्हारा पूरा राइट है, चलो मैं तुम्हें वहां ले चलता हूँ। अच्छी ट्राइब वाला लीडर तब तक किसी को कुछ नहीं करता जब तक उसकी ट्राइब को कोई रिस्क ना हो। इस लीडर का एक 15 ईयर ओल्ड बॉय होता है, उसका नाम Hongi था। Hongi को Wirepa को देख के अच्छा फील नहीं होता, तो जैसे कि सब जानते हैं इसलिए Hongi Wirepa के पीछे पीछे जाता है। Hongi बहुत गुड बॉय होता है, वो अपने फादर की सारी बात मानता है। अब दोनों ट्राइब के लोग और Hongi वहां पहुंच जाते हैं। डेड पीपल को एक केव में रखा गया था। Wirepa उस केव में जाता है, स्केलेटन को उठाता है और उससे बात करना स्टार्ट कर देता है। Hongi चुपके Wirepa को देख रहा था। Wirepa गुस्से में चिल्लाकर स्केलेटन को कहता है कि जिस जिसने भी तुम्हें मारा है मैं उनसे रिवेंज ज़रूर लूँगा। जैसा कि Wirepa को ये रियलाइज़ होता है कि Hongi उसे देख रहा है, अब वो स्केलेटन्स को इधर उधर फेंक देता है और ऐसा करने का सारा ब्लेम वो Hongi पे डाल देता है, जबकि Hongi Wirepa को ऐसा करने से मना भी करता है। ये सब वो रिवेंज के लिए करता है। Wirepa की ट्राइब में स्केलेटन्स को ऐसे फेंकना डिसरिस्पेक्ट और इंसल्ट था। अब Wirepa Hongi को अच्छी ट्राइब के लीडर के पास ड्रैग करता हुआ ले जाता है और लीडर को कहता है कि आपका बेटा मुझे मारना चाहता है, इसने मेरी ट्राइब की भी इंसल्ट की है। Hongi के पापा उससे पूछते हैं क्या तुमने ऐसा किया? Hongi बोलता है यह हमारे साथ वॉर स्टार्ट करना चाहते हैं इसलिए ऐसा बोल रहे हैं, आपने मुझे कभी किसी की इंसल्ट करना नहीं सिखाया है तो मैं ऐसा कैसे कर सकता हूँ? Wirepa कहता है कि अब मैं अपने फादर को बुलाऊंगा और वो यहाँ आके वॉर स्टार्ट करेंगे। फिर Wirepa यहाँ से ये कह के चला जाता है कि वार तो होके ही रहेगी, क्योंकि Hongi के फादर बैड ट्राइब से ये कह देते कि अगर मेरे बेटे से ऐसा किया है तो उसे मैं खुद मारूंगा। अपने ट्राइब को बचाने के लिए Hongi मरने के लिए रेडी हो जाता है। कुछ दिनों बाद Wirepa अपनी ट्राइब के लोगों के साथ जाकर अच्छी ट्राइब पे अटैक कर देते हैं। Wirepa बहुत क्रूअल था, वो सबको मार देता है, ट्राइब के लीडर को भी। Hongi जब उसे देख के आता है कोई उसे लेग मार के डिच में गिरा देता है और Hongi बहुत इंजर्ड हो जाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग जब Hongi अपनी ट्राइब के पास वापस जाता है तो वहाँ उसे एक लेडी और एक गर्ल दिखती है। Hongi डरते हुए पूछता है उस लेडी से कि मेरे फादर कहाँ हैं? वो लेडी रोते हुए बताती है कि Wirepa सबको मार चुका है। लेडी ये भी बताती है कि Wirepa उसके डेड का हेड भी अपने साथ ले गया है। अब Hongi उनसे रिवेंज लेने के लिए निकल जाता है। अब सीन Wirepa और उसके कंपेनियंस का दिखाया जाता है। जब वो घर वापस जा रहे होते हैं उन्हें एक शॉर्टकट रास्ता दिखता है।
एक कंपेनियन वहाँ से जाने से मना करता है। वो बताता है कि रास्ता बहुत डेंजरस है, पर Wirepa सबको मैड कहता है और वहीं से जाना स्टार्ट करता है। कंपेनियन ये भी बोलता है यहाँ एक वाइल्ड मैन रहता है, जो भी उसके घर के इधर से जाता है वो उन सबको खा जाता है। Wirepa नहीं सुनता, तब वो शॉर्टकट रास्ते से चला जाता है। Hongi रिवेंज के लिए Wirepa को फॉलो करने लगता है। फिर Hongi को एक आइडिया आता है, वो वीक है तो क्यों ना उस वाइल्ड मैन को अपनी साइड कर लूँ। Hongi फिर उस वाइल्ड मैन के घर की तरफ जाता है। वो ऐसा इसलिए सोचता है क्योंकि उसको अपनी ग्रैंड मदर के विजन्स आते हैं। उसकी ग्रैंड मदर उसे समझाती है जो बुरा है उससे बुरा ही मानो, पर उसे अवॉइड करो, और जो अपने से ज़्यादा पावरफुल और क्रूअल हो उससे लड़ना नहीं चाहिए। फाइनली Hongi वहाँ पहुँच जाता है। तभी उसे वहाँ एक गर्ल मिलती है और Hongi से पूछते तुम यहाँ क्या कर रहे हो। गर्ल Hongi को बताती है कि वो वाइल्ड मैन जिसको भी देखता है उसे खा जाता है, पर Hongi को उससे मिलना ही था तो वो आगे चला जाता है। फाइनली वाइल्ड मैन का टेंट आ ही जाता है। Hongi टेंट के अंदर जाता है। वाइल्ड मैन उसे देखकर कहता है तुम मुझे बहुत छोटे लग रहे हो, कितने साल के हो? Hongi बताता है मैं पंद्रह ईयर्स का हूँ। वाइल्ड मैन उसे कहता है तुम यहाँ से चले जाओ, इससे पहले मैं तुम्हें खा जाऊँ। वाइल्ड मैन पहले Hongi को नहीं खाता क्योंकि Hongi उसका गेस्ट बन के आता है, पर Hongi जाने से मना कर देता है। Hongi वाइल्ड मैन को कोई गुस्सा दिलाने वाली बात सोचता है। फिर Hongi Wirepa के बारे में बताता है। Hongi बताता है कि Wirepa नाम का एक लड़का है जो हमारी ट्राइब पे हमला करके इस रास्ते से जाना चाहता है और Wirepa को ये लगता है कि आप यहाँ नहीं रहते। नेक्स्ट मॉर्निंग वाइल्ड मैन Hongi को अपने साथ लेकर उस जगह चला जाता है जहाँ से Wirepa जाने वाला था। वाइल्ड मैन Wirepa के एक फ्रेंड को मार देता है जो Wirepa के ग्रुप से अलग हो गया था। Hongi ने कभी किसी को नहीं मारा था। तो जब Wirepa को सेकंड फ्रेंड Hongi पे अटैक करता है तो वाइल्ड मैन उस आदमी को मारता है और Hongi को बताता है कि किसी को कैसे मारा जाता है। डिनर करने के बाद वाइल्ड मैन Hongi को फाइटिंग स्किल्स सिखाता है। नेक्स्ट मॉर्निंग वो आगे बढ़ते हैं और फाइनली उन्हें Wirepa उनके कंपेनियंस मिल जाते हैं। Wirepa वाइल्ड मैन को देख के अपने कंपेनियन से कहता है कि आगे बढ़ते रहो। ऐसा करने से वाइल्ड मैन समझ जाता है कि आगे Wirepa की कोई प्लानिंग या ट्रैप है हमारे अगेंस्ट, इसलिए वो Hongi को उनका पीछा करने से रोक देता है। Hongi और वाइल्ड मैन फिर Wirepa और बाकी सबको चुपके देखते हैं। फिर Hongi और वाइल्ड मैन दूसरे रास्ते से जाकर उन पर अटैक करते हैं। बैड ट्राइब के लोगों में और वाइल्ड मैन के बीच अब फाइट स्टार्ट हो जाती है। वाइल्ड मैन Wirepa के सारे कंपेनियंस जो भी उसके सामने आता जा रहा था उन सबको मार देता है। Hongi भी अब फाइटिंग स्किल सीख गया था तो उसने भी एक आदमी को मार दिया था। फिर Wirepa अपने सबसे स्पेशल मैन को लड़ने भेजता है। वाइल्ड मैन उसे भी मार देता है। Wirepa फिर अपने बाकी सारे कंपेनियंस को एक साथ लड़ने के लिए भेजता है। सब मिलके वाइल्ड मैन पे काफ़ी अटैक करते हैं। तब Hongi आके वाइल्ड मैन को एंकरेज करता है। सब वहाँ से भाग जाते हैं। अब वाइल्ड मैन और भी वाइल्ड और स्कैरी दिख रहा था तो सब डर जाते हैं। नेक्स्ट मॉर्निंग चलते हुए उन्हें एक कैसल दिखता है। वाइल्ड मैन अब बिल्कुल ठीक हो चुका था। रात भर Hongi उसका बहुत ख्याल रखता है। वाइल्ड मैन के वॉन्स भी ठीक कर देता है। कैसल को देख के वाइल्ड मैन ऐसा सोचता है कि ज़रूर Wirepa और उसके कंपेनियंस पूरी रात यहीं रहे होंगे और ऐसा ही हुआ होता है।
जो लोग वाइल्ड मैन के सामने आते हैं उन सबको वाइल्ड मैन मार देता है। बाकी सब कैसल में जाके छुप जाते हैं और गेट बंद कर देते हैं। Wirepa भी कैसल के अंदर ही होता है। वाइल्ड मैन को उन पे बहुत गुस्सा आ रहा होता है क्योंकि ना तो वो अंदर जा सकते थे और ना Wirepa बाहर आ रहा था। अब Wirepa Hongi को गुस्सा दिलाने के लिए उसके डैड का हेड एक बैग से बाहर निकालता है और उस पर स्पिट करता है। ये देख के Hongi को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि ये चीज़ बहुत इंसल्टिंग होती है। अब वाइल्ड मैन अटैक करने के लिए कुछ श्रब्स कलेक्ट करता है और उन पर फायर लगा के कैसल में फेंक देता है और फिर Hongi और वाइल्ड मैन एक स्टोन के पीछे छुप जाते हैं ताकि जिन इक्विपमेंट से Wirepa उन पर अटैक कर रहा था उन्हें उनसे लग ना जाए। फिर Wirepa अपनी एक ट्रिक यूज़ करता है। वाइल्ड मैन और Hongi स्टोन के पीछे होते हैं तो सब कैसल से निकलकर भाग जाते हैं। वाइल्ड मैन भी उनके पीछे चला जाता है। Hongi नहीं जाता क्योंकि उसको कैसल के अंदर अपने डैड का हेड दिख जाता है। वो जैसे ही कैसल के अंदर जाता है कैसल का गेट बंद हो जाता है और Wirepa वहीं बैठा होता है। ये Wirepa की ट्रिक होती है। Hongi अब स्ट्रॉन्ग था तो वो Wirepa को फेस करता है। वाइल्ड मैन सबको मारने के बाद कैसल के पास की जगह को तोड़ के अंदर जाता है, पर Wirepa Hongi को लेके कैसल की दूसरी साइड आ जाता है और उसे काफ़ी मारता है। वाइल्ड मैन Wirepa के पीछे पीछे जाता है पर Wirepa उसको भी मार देता है। ये देख के Hongi को और भी गुस्सा आता है। Hongi गुस्से में Wirepa को गिरा देता है, उसकी नेक पे वुडन पीस रखता है। Wirepa अब भी Hongi को टीज कर रहा होता है, तुम मुझे मारो और देखना मेरी ट्राइब तुम्हारा क्या हाल करती है। तब Hongi बोलता है, मैं कभी भी वॉर नहीं चाहता था, हमेशा से पीस ही चाहता था। तो Wirepa से प्रॉमिस करवाता है कि अब वो उन्हें कभी नहीं मारेगा। Wirepa भी वहाँ से चला जाता है और वो किसी को नहीं मारता। Hongi वाइल्ड मैन के पास जाता है और उसको देख के काफ़ी सैड होता है। अब Hongi वहाँ से अपने फादर का हेड लेके चला जाता है। अब उसकी ट्राइब में वो खुद एक लेडी और उसकी बच्ची ही बचते हैं। मूवी के एंड में ये बताया जाता है कि अब Hongi अपनी फ्यूचर जनरेशन का leader होगा, एकदम अपने फादर की तरह काइंड हार्टेड और एक अच्छा इंसान। और इसी के साथ मूवी यहाँ एंड हो जाती है।